आपका अगर हेडलाइट नहीं जलता है, हॉर्न भी नहीं बजता है तो ये प्रॉब्लम Converter का हो सकता है। ये जानने के लिए पूरा video देखिए कैसे ये problem solve होता है। हेलो दोस्तों, welcome to my channel technical help mk। आज आपको दिखाएंगे ये एम्पियर कंपनी का वी फोर्टी एट मॉडल है। ये Electric Scooter है। कोई भी Electric Scooter में ऐसा होता है, सब Electric Scooter में रीजन एक ही होगा। तो देखिए इसमें क्या हो रहा है बता देंगे और वो ठीक करके आपको दिखाएंगे। इसमें हो रहा है हेडलाइट नहीं जल रहा है, कोई भी लाइट नहीं जल रहा है और हॉर्न भी नहीं बज रहा है। तो इसमें आप क्या करेंगे वो आज आपको दिखाएंगे। सबसे पहले आपको Converter चेक करना होगा, जो DC to DC convert करता है। जो अड़तालीस वोल्ट है चार बैटरी का, तो वो बारह वोल्ट में कन्वर्ट करता है। यहाँ पर लगा हुआ रहता है सामने से इस मॉडल पर, कुछ कुछ मॉडल पर सीट का नीचे भी रहता है, तो इस मॉडल पर सामने रहता है यहाँ पर फ्रंट पर। तो ये देखिए Converter है, पुराना Converter और नया Converter दोनों मेरे हाथ में है। ये Converter ख़राब होने से आपका गाड़ी चलेगा, लेकिन हेडलाइट हॉर्न बजेगा नहीं, हेडलाइट जलेगा नहीं। कोई कोई मॉडल में ऐसा होता है Converter ख़राब होने से गाड़ी भी नहीं चलता है। Hero का कुछ मॉडल होता है Converter ख़राब होने से गाड़ी भी नहीं चलता है, लेकिन इस मॉडल में Converter ख़राब होने से गाड़ी भी चलता है, लेकिन आपका हेडलाइट और हॉर्न बजेगा नहीं। तो इसको change करेंगे। और ये जो Converter है, ये Converter अभी मिल नहीं रहा है, तो ओरेवा कंपनी का लगाएंगे। वो कैसे लगाएंगे आपको डिटेल्स बता देंगे, दोनों Converter का क्या डिफरेंट है। तो अभी आपको पुराना वाला Converter लगा के दिखा देते हैं, जो हेडलाइट और हॉर्न नहीं बजता है। देखिए हमने पुराना जो ख़राब Converter है उसको लगा लिया। तो लगाने के बाद आपको हॉर्न और हेडलाइट जला के दिखाते हैं, नहीं जलता है। देखिए देखिए हॉर्न भी बजा रहे हैं, नहीं बजता है, और हेडलाइट देने से भी नहीं जलता है। तो देखिए इसमें क्या हो रहा था, एक बार प्रॉब्लम बता देते हैं। इसमें दोनों तरह का प्रॉब्लम होता है। एक Converter ख़राब होने से हाई वोल्टेज आ जाता है। तो देखिए बल्ब में हाई वोल्टेज आ गया तो बल्ब काला कर दिया, हेडलाइट कट गया, सभी बल्ब इसमें जल गया। हाई वोल्टेज आने के लिए फिलामेंट कट गया। ये एक प्रॉब्लम होता है। और एक प्रॉब्लम होता है, कोई भी वोल्टेज सप्लाई नहीं देगा, कोई भी लाइट नहीं जलेगा, हॉर्न नहीं बजेगा, हेडलाइट भी नहीं जलेगा। तो ये दोनों में क्या डिफरेंट है नया और पुराना में, वो आपको बता देते हैं एक बार। उसके बाद लगा के आपको हेडलाइट जला के दिखाते हैं। तो देखिए ये दोनों Converter में क्या डिफरेंट है वो आपको बता देते हैं। ये पुराना वाला Converter है, ये है एम्पियर का, और ये है ओरेवा कंपनी का नया वाला Converter. दोनों का इनपुट होता है अड़तालीस वोल्ट और बारह वोल्ट सप्लाई देता है। DC to DC convert करता है। जो बैटरी का पावर है टोटल अड़तालीस वोल्ट है और वो बारह वोल्ट सप्लाई देता है डीसी। देखिए इसमें लिखा हुआ है DC to DC converter, आप देख सकते हैं। इनपुट ये छत्तीस वोल्ट से फिफ्टी वोल्ट तक ले सकता है और बारह वोल्ट टेन एम्पियर आउटपुट देगा। इसमें रेड वायर है इनपुट, जो अड़तालीस वोल्ट इनपुट होता है, और येलो वायर है आउटपुट, और ब्लैक वायर है इसका न्यूट्रल। इसमें तीनों वायर रहता है इस जैक पिन पर। देखिए रेड, येलो और ब्लैक, तो ये तीनों वायर में काम होता है। जो बैटरी का टोटल वोल्टेज होता है रेड में जाता है और येलो वायर में आउटपुट देता है। ये पॉइंट आपको ध्यान में रख के लगाना होगा, तीनों वायर का सेम मिलना चाहिए। देखिए ये ओरेवा कंपनी का है तो इसमें सेम मिलना चाहिए। रेड वायर जहाँ पर है, ब्लैक वायर और येलो वायर जहाँ जहाँ पर है वहाँ पर मिलना चाहिए। तो देखिए इसमें भी लिखा है इनपुट देगा 25 वोल्ट डीसी टू 60 वोल्ट डीसी ये ले सकता है, 25 से 60 वोल्ट डीसी ले सकता है। आउटपुट 12 वोल्ट डीसी 8 एम्पियर देगा, ये 2 एम्पियर कम है तो चलेगा, इसमें कोई दिक्कत नहीं होगा। तो आपको जो ध्यान में देना होगा, जो जैक पिन होता है इसका आपको दिखा दे रहे हैं। देखिए ये जो जैक पिन है, ये इसका जो तार है, वायर है, ये मिलना चाहिए सेम टू सेम। कलर नहीं मिलने से भी चलेगा, लेकिन इसका आउटपुट इनपुट और जो इसका अर्थ है मतलब न्यूट्रल, वो मिलना चाहिए। कैसे देखना है आपको दिखा देते हैं। देखिए इसका जो रेड वायर है दाएं तरफ है, येलो वायर है बीच में है और न्यूट्रल ब्लैक वायर बाएं तरफ है। सीधा करके आपको पकड़ना है और इसका वायर मिला के लगाना है, नहीं तो Converter ख़राब हो सकता है। तो देखिए सीधा करके ऐसे पकड़िए, जो क्लिप है क्लिप ऊपर तरफ रहेगा। देखिए ये जो क्लिप एक निकल के रहा हुआ है वो ऊपर तरफ होगा, होगा। ऐसे पकड़ के सीधा करके रेड वाला दाएं तरफ रहेगा। देखिए ये रेड वाला दाएं तरफ है जो इनपुट होता है, और ब्लू वाला बीच में है जो आउटपुट होता है, और ब्लैक बाएं तरफ रहेगा। ऐसे इसका सीधा है। और रेड में जो काला वाला एक कवर लगा हुआ है वो फ्यूज का कवर है, तो इसमें फ्यूज रहता है और उस मॉडल में फ्यूज नहीं है, वायरिंग में फ्यूज रहता है। तो देखिए ये पुराना वाला है, रेड वाला दाएं तरफ है जो इनपुट है, और येलो वाला जो आउटपुट है बीच में है, और बाएं तरफ ब्लैक वाला है जो न्यूट्रल है। रेड वाला जो वायर है हमेशा इनपुट वो दाएं तरफ होता है, वो आपको ध्यान में देना होगा। कलर का हेर फेर हो सकता है, लेकिन इनपुट आउटपुट आपको मिला के लगाना है, नहीं तो Converter ख़राब हो सकता है, Converter जल जाएगा। ठीक है, वो आपको ध्यान में दे के लगाना है। यही आपको दिखाना था। एक बार आपको नया लगा के हेडलाइट जला के दिखा देते हैं। और इसी तरह आप नया नया video देखना चाहते हैं तो मेरा चैनल पर बहुत सारा video दिया हुआ है, आप चैनल पर जाके देख सकते हैं। और Converter ख़राब होने से क्या-क्या होता है वो भी problem solve किया हुआ है, मेरे चैनल पर video दिया हुआ है। technical help mk चैनल पर आप जाके देख सकते हैं। तो देखिए एक बार आपको लगा के दिखा देते हैं ये Converter. और इस Converter का प्राइस है फोर हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़, चार सौ पचास रुपया इसका प्राइस है। तो देखिए हमने नया लगा दिया, हेडलाइट बल्ब भी लगा दिया, आपको जला के दिखा देते हैं। तो देखिए हेडलाइट जल रहा है, ठीक है, सब ठीक ठाक रहेगा, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। तो इसी तरह आप नया नया वीडियो देखना चाहते हैं तो मेरा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए, technical help mk, और बगल में बेल का आइकन ज़रूर दबाइए सबसे पहले वीडियो देखने के लिए। आपका Electric Scooter होगा कोई भी कंपनी का, अगर हेडलाइट नहीं जलता है तो सबसे पहले Converter चेक करिए, Converter के लिए ऐसा होता है। तो देखिए यहाँ पर लगा हुआ रहता है इस मॉडल पर। तो चलिए पूरा गाड़ी फिटिंग कर लेते हैं। और वीडियो अच्छा लगा तो ज़रूर वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए।